दोस्तों सबसे पहले एक टेस्टर बना लेते हैं LED का। जो LED ख़राब है उसको आसानी से कैसे आप फाइंड आउट कर सकते हैं, आप किसी भी मीटर को यूज़ ना करते हुए आप देख सकते हैं। ये जो वायर है इसका वायर को हमने छील लिया है और इसको अच्छी तरह से सोल्डिंग कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर दोनों साइड को सोल्डिंग करेंगे और उसका कवर को थोड़ा खींच देंगे। ये देखिए अच्छी तरह से ये हमारा टेस्टर बन के तैयार हो गया। आप लाइन में लगाने के बाद ये देखिए किसी भी LED को आप फाइंड आउट कर सकते हैं कौन सा LED ख़राब है जिसके वजह से आपका LED ग्लो नहीं हो रहा है। ये देखिए हमने फाइंड आउट कर दिया है सिर्फ और सिर्फ इस वायर के वायर से। अभी ये जो LED है इसको उखाड़ के बाद यहाँ पर सोल्डिंग कर देने से ये LED ग्लो हो जाएगा। लेकिन ये तरीका बिल्कुल गलत है। इससे क्या होता है, आपका जो बोर्ड है ये ख़राब हो सकता है और LED ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा। एक घंटे के बाद और एक LED ख़राब हो जाएगा। इसीलिए फ्री में जलाने के लिए और एक तरीका आपको दिखाएंगे। ये ख़राब LED का है, इसके अंदर पानी चला गया था, तो इसका जो LED बोर्ड है ये सही है। तो हमने LED बोर्ड को निकालने के लिए यहाँ पर देखिए, ये देखिए इसके अंदर पानी चल गया था, इसलिए ये ख़राब है। तो इसका बोर्ड को पहले खोलेंगे, इसको साइड में रख के और एक LED को टेस्ट करेंगे। इसका भी एक LED ख़राब है। किसी एक LED को इसको टेस्ट करने के लिए पहले इसको शॉर्ट करके देखेंगे। ये देखिए ये बीच वाला LED है, ख़राब है, इसको मार्क कर लेंगे। उसके बाद जो LED, इसको LED को खोल लेंगे, दोनों वायर को खोल लेंगे। अच्छी तरह से खोलने के बाद इसका बोर्ड को निकाल देंगे। अभी देखिए पुराना ये जो हमने आयरन बनाया था कटिंग वाला, इस आयरन से ही ये LED बोर्ड को रिपेयरिंग करेंगे। ये देखिए ये हीट हो गया। ये ख़राब जो LED बोर्ड हमने खोल के रखा है इसको बाहर निकालेंगे और देखिए ये ख़राब है, इसको छोड़ देंगे। ये देखिए इसके अंदर एक दो LED जो है ये अच्छा है, इसको आपको निकालना है। थोड़ी देर हीट करने के बाद ये देखिए ये बहुत ही आसानी से आपका LED जो है बोर्ड से अलग हो जाएगा। आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से, एकदम आसानी से LED उखड़ जाएगा। ठीक है, आप ऐसे करके LED को हटा लेना है आपको।
जो जो LED अच्छा है ऊपर से दिखता है उसको निकाल लेना है आपको। ये देखिए पूरा का पूरा LED ये आयरन से मदद से साफ हो गया। अभी क्या करेंगे, संग संग यहाँ पर LED को हटाने के साथ साथ ही किसी भी एक LED को यहाँ पर रिप्लेस करना है आपको। ये देखिए ये LED चला गया, इसके जगह पे एक अच्छा वाला LED देख के आपको लगा देना है। दोस्तों यहाँ पर एक बड़ा टांग और छोटा टांग होता है, यहाँ पर आपको देख के लगा देना है। ये देखिए हम ड्राइवर के साथ लगा कर टेस्ट करेंगे। ये देखिए हमारा LED ग्लो होना शुरू हो गया। यही सही तरीका है, कोई शॉर्टकट नहीं चलेगा। ऐसे करके ही आपको कनेक्शन करना है और आपका LED ज़्यादा दिन तक लास्टिंग करेगा, नहीं तो आपका जो सिस्टम है ये ख़राब हो जाएगा। इसीलिए ये ज़्यादा दिन तक लास्टिंग करने के लिए यहाँ पर आपको ऐसे करके ही LED को रिप्लेस करना है, तब जाके ये ज़्यादा दिन तक चलेगा। और ये LED जो है आपको फ्री में मिलता है, क्योंकि ये पुराना बोर्ड से निकाला है, तो इसीलिए 100% फ्री में आपका जो LED है रेडी हो गया।
फ्रेंड्स, कैसा लगा आज का वीडियो? उम्मीद करते हैं आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। जो लोग नए हैं फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और सबके साथ शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं और एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए।